शॉल तो समझ में आता है, पर यह तूश क्या बला है? हम अपनी जिज्ञासा प्रकट कर पाते कि पत्नी ने लड़की को शॉल खुद पहुँचाने के वादे के साथ विदा किया और अंतर्धान हो गई। लेखक की पत्नी ने उस बच्ची से कहा, ठीक है, मैं पहुँचा दूँगी शॉल, और खुद अंतर्धान हो गई, आँखों से ओझल हो गई। आई तो उनके हाथ में एक मटमैला सा गर्म कपड़े का टुकड़ा था। उनके चेहरे पर संत्रास का भाव था। संत्रास यानी बहुत उदासी, दुख का भाव था और स्वर में परेशानी। पता लगा कि पड़ोसन से उधार लिए शॉल पर चटनी के कुछ दाग लग गए थे। हमें उसे ड्राई क्लीन करवाने का जिम्मा दिया गया। मतलब लेखक की पत्नी ने कहा कि अब आप जाइए और इसके दाग को ड्राई क्लीन करवा के लाइए। चूँकि वह कमबख्त तूश का था, उसकी सफ़ाई में डेढ़ सौ की चोट लगी। अपनी आज भी तूश के बारे में सिर्फ़ इतनी जानकारी है कि वह गर्म कपड़े का एक ऐसा टुकड़ा है जिसकी धुलाई तक में जेब कटती है। खरीदने में कौन जाने ना कान की न बताती हो। यानी जिसको सफ़ाई में डेढ़ सौ रुपये लगते हो, खरीदना तो और मुश्किल और ज़्यादा पैसा खर्चा होता होगा। बहरहाल, पड़ोसन को तूश पर दाग लगने का हादसा ज्ञात हो गया। उन्हें पता चल गया कि उनका शॉल जो है वो दागदार हो चुका है और उन्होंने तूश दागी करने के लिए हमारी पत्नी को दोषी ठहराया। उनके अनुसार यह जानबूझकर किया गया अपराध था, जिसकी जड़ में जलन और स्पर्धा की भावना थी। उन्होंने आरोप लगाया कि उनकी शुद्ध महँगी चाय की पत्ती के बदले हमारे घर की में चाय की पत्ती के नाम पर उसका चूड़ा उन्हें मांगने पर मिलता था। यानी पड़ोसन जो थी, लेखक की पत्नी की पड़ोसन महिला, उन्होंने पहले तो कहा कि मेरा तूश का शॉल इतना कीमती था तो आपने जानबूझ के दाग लगाया, दागदार कर दिया। फिर दोनों के बीच बहस छुड़ी, छिड़ी तो ये लोग पहुँच गए चाय और चीनी तक। एक बार इन्होंने, उन्होंने कहा कि, कि एक बार इन्होंने अव्वल दर्जे का प्याज उधार दिए और सरे पिलपिले वापस पाए। ऐसे तूष प्रकरण के बाद हमारे घरों में शीत युद्ध चल रहा है और महिलाओं में बातचीत बंद है। शीत युद्ध का मतलब होता है जिसमें मनमुटाव हो लेकिन शब्दों का आदान प्रदान न हो, यानी बातचीत बंद है।
पत्नी के रुख से हमारे पड़ोसी प्रेम में कोई तब्दीली नहीं आई। लेखक कहते हैं कि महिलाओं के बीच तो शीत युद्ध चल रहा है, लेकिन हम पड़ोसी जो हैं, जो पुरुष वर्ग, वो आपस में दोनों की उसी तरह से अदला बदली चलती है। क्या? तो हम वक्त ज़रूरत उनकी सहायता में तत्पर रहते हैं। हमें पता है कि केबल टीवी नई पीढ़ी के लिए कितना नुकसानदेह है। अब देखो, वक्त ज़रूरत कितनी मदद ये लोग करते हैं। केबल टीवी जो है, टीवी केबल का तार जो होता है, उसके बारे में लेखक सोचते हैं कि मुझे पता है कि ये कितना बच्चों के लिए, नई पीढ़ी के लिए नुकसानदेह है। इसका दुष्प्रभाव बच्चों की पढ़ाई पर तो पड़ता ही पड़ता है, उनकी नज़र भी इससे कमज़ोर होती है। लिहाजा इसलिए हम मौका मिलते ही उनकी पढ़ाई, उनके केबल का तार काट देते हैं। उन्हें भी हमारी नई पीढ़ी का ख्याल है। हमारा केबल का तार भी अक्सर धाराशायी पाया जाता है। हम उनके मेहमानों, अब देखते हैं, देखिए, केबल का तार एक दूसरे का हमेशा काट देते हैं और दोनों का सोचना है कि उनके बच्चे का ख्याल करके कि उनके बच्चे पढ़ेंगे नहीं, आँख खराब हो जाएगी, इसलिए काट देते हैं। उतना ही नहीं, दोनों जो हैं एक दूसरे के मेहमान का भी ख्याल रखते हैं। किस तरह? तो हम उनके मेहमान का खर्च भी बचाते हैं। किस तरह? तो कई बार उनका पता पूछने वाले को हमने दूसरे मोहल्ले में दिशा भ्रमित किया है। कोई यदि उनके यहाँ मिलने आता है तो लेखक कहते हैं, नहीं नहीं नहीं, इस मोहल्ले में नहीं रहते हैं, वो तो दूसरे मोहल्ले में रहते हैं। दिशा भ्रमित यानी गलत दिशा, गलत रास्ता दिखा दिया है। पर इस विषय में हमारे प्रति उनका सहयोग कुछ अनुचित किस्म का है। क्या? तो वे कई बार अजनबियों तक को हमारे घर भेज देते हैं। यानी जो उनके गेस्ट नहीं भी रहते हैं तो वो पड़ोसी के, हाँ हाँ आप उनको खोज रहे हैं, यही तो उनका घर है। अब कोई अजनबी घर आएँगे तो चाय पीने पानी के लिए तो पूछना ही है। तो इस तरह से लेखक के पड़ोसी उन पर कुछ ज़्यादा ही उपकार कर देते हैं। ऐसे सहयोग सौहार्द के बिना पास पड़ोस का जीवन दूभर होने का खतरा है। अब लेखक कहते हैं कि जब से सरकार ने भ्रष्टाचार के विरुद्ध 50 वर्ष में सौवीं बार कमर कसी है, हम पड़ोसी के घर हर दिवाली नए साल के मौके पर भेंट मिठाई लाने वाले के सीबीआई एजेंट होने की चेतावनी देना नहीं भूलते हैं। यानी वो जो पड़ोसी हैं उनके घर यदि होली दिवाली में कोई मिठाई वगैरह लेके आता है तो लेखक कहते हैं कि मैं सीबीआई एजेंट हूँ, सरकार ने इस तरह से रिश्वत लेने से मना किया है।
तो वो धमकी देते हैं अपन, लेकिन लेखक कहते हैं यह अपना दुर्भाग्य है कि हमें उस प्रकार भ्रष्ट करने तक की कोई नहीं आता है। लेखक के पास तो कोई आता ही नहीं है। हमें लगने लगा है। अब लेखक कहते हैं कि ये तो हुई पड़ोसी की बात, पड़ोसी देश के बीच क्या संबंध होता है, कैसा रिश्ता होता है, इसके बारे में लेखक कहते हैं कि हमें लगने लगा है कि व्यक्ति और देश के पड़ोसियों के व्यवहार में खास अंतर नहीं है। आखिर देश की इकाई भी व्यक्तियों के समूह से ही बनती है। जैसे हमारे पड़ोसी हमारे प्रति प्रेम और सद्भावना रखते हैं, वैसे ही हमारे पड़ोसी देश भी। शांति, अहिंसा और आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप न करने का असूल हर पड़ोसी देश संसार के सामने सार्वजनिक तौर पर अपनाता है। संसार के सामने जब सार्वजनिक तौर पर बैठक होती है तो हर पड़ोसी देश कहता है कि हम दूसरे के शांति, अहिंसा, आंतरिक मामले में हस्तक्षेप नहीं करेंगे। यह दीगर है, लेकिन यह अलग बात है कि कभी कभार सीमा क्षेत्र में आतंकवादी गोलीबारी कर लें। यानी जिस दिन शांति वार्ता होती है उसी दिन सीमावर्ती क्षेत्र पे गोलीबारी होने लगती है। उसके जासूस शहरों में बमबारी की योजना बनाएं। थोड़ी बहुत आतिशबाजी तो होती रहनी चाहिए। या यूँ भी दूसरा कौन सी दाल खाता है जानने की इच्छा एक स्वाभाविक जिज्ञासा है। दूसरे कौन सी दाल खाता है कि मतलब है कि दूसरे के आंतरिक मामलों की जानकारी लेना हर व्यक्ति का एक स्वाभाविक जिज्ञासा होता है। अपनी तो एक ही आकांक्षा है, हमें अपने पड़ोसी से इतना लगाव है, वह भी हमसे अपने व्यवहार में कुछ सुधार लाए। ताली एक हाथ से तो बजती नहीं है, दोनों हिल मिलकर अमन चैन से रहें। तो इस तरह लेखक जो हैं गोपाल चतुर्वेदी, उनका कहना है, चूँकि ये व्यंग है, लेकिन व्यंग का मतलब है कि जो समाज में कमी है लोगों के रिश्ते में, नाते में, उसे वो प्रत्यक्ष न नहीं कह के अप्रत्यक्ष रूप से, परोक्ष रूप से कहते हैं कि हम अपनी कमियों में सुधार करें और एक दूसरे के साथ हिल मिल कर रहें। तो यही है अच्छे पड़ोसी के गुण। प्रश्न उत्तर मैं तुम लोगों को दूसरे क्लास में बताऊंगी। धन्यवाद बच्चे।